पुलिस भर्ती कांस्टेबल से रिलेटेड, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करेंगे क्या प्रोसेस रहता है मेडिकल एग्जामिनेशन का पूरे सिलेक्शन प्रोसेस में हिमाचल प्रदेश की भर्ती में। और अगर मैं बात करूँ कि जितनी इंपॉर्टेंस हम फिजिकल फिटनेस टेस्ट या रिटन एग्जाम को देते हैं, उतनी इंपॉर्टेंस यहाँ पर आपको Medical Exam की देनी होगी, क्योंकि ये एग्ज़ाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये सोचोगे कि ये एग्ज़ाम मेडिकल एग्जामिनेशन ऐसे ही क्लियर हो जाता होगा, ये किसी के थ्रू अप्रोच लगा के हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है बिल्कुल भी। मेडिकल एग्जामिनेशन काफ़ी स्ट्रिक्ट कर दिया गया है और मेडिकल एग्जामिनेशन में दो ऐसे प्रोस्पेक्टस हैं, मतलब कि दो ऐसे स्टेजेस हैं जिनको बड़े ध्यान से डीपली देखा जाता है। तो इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। एंड गाइस मैं आपको बता दूं, ये वीडियो 2020 में सिलेक्टेड कैंडिडेट्स के थ्रू बनाई गई है। उनसे पूछा गया था तो उन्होंने मुझे क्लियरली बताया कि क्या क्या प्रोसेस रहता है, किस तरह का एग्ज़ाम होता है और क्या इसमें देखने को आपको मिलेगा, मतलब कि एग्जामिनेशन किस लेवल का होता है। ऐसा नहीं है कि बस गए और ऐसे ही हो गया, क्योंकि फोर्स का एग्जामिनेशन है मेडिकल का, तो इसको ध्यान से देखा जाता है। ये काफ़ी के माइंड में ये चला रहता है कि नहीं मेडिकल एग्जामिनेशन इतना अच्छा नहीं होगा, मतलब ज़्यादा नहीं देखते होंगे कुछ, बट ऐसा कुछ नहीं है। और इससे पहले मैं आपको बता दूं कि himachalpradeshpolice से रिलेटेड आपको जो है वो रिक्रूटमेंट से रिलेटेड वीडियोस मेरे channel में मिल जाएंगी, जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आठ साल का कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बताया गया है एंड इसकी नोटिफिकेशन कब तक रिलीज़ हो सकती है, सैलरी का क्या स्ट्रक्चर रहता है और इस भर्ती में क्या प्रोसेस रहेगा, आपको सिलेक्शन के लिए क्या प्रोसेस फॉलो करना है। ये सारी वीडियोस जो हैं प्रीवियस ईयर जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स थे उनसे पूछ कर बनाई गई हैं, क्योंकि उन्हें ज़्यादा नॉलेज था, उन्होंने फेस की हुई था वो आ, सारा। तो अभी बात करेंगे हम मेडिकल एग्जामिनेशन की। सो गाइस सबसे पहले हमारे पास आता है बोन्स का। देखिए हड्डियों का मेडिकल देखा जाता है तो उसमें उन्होंने कहा था कि ऐसा है कि आ, इसमें तीन चीज़ें देखी जाएंगी। फर्स्टली आपकी नॉकनीज, नॉकनीज होगी, स्पाइनल कॉर्ड और फ्रैक्चर। बॉडी के आपको निक्कर में खड़ा किया जाएगा और बॉडी के पूरे मतलब आपके स्ट्रक्चर को देखा जाएगा, ठीक है। नॉकनी, स्पेशली नॉकनीज पे ध्यान दिया जाएगा। आ, स्क्रीन पे जैसे आपको दिख रहा है, ये जो आ, सेंटर वाली है ना, आपकी लेग्स की पोजीशनिंग ऐसी होनी चाहिए। लेफ्ट और राइट जो है ये अलग है। देखिए लेफ्ट वाली जो है ये वॉ लेग्ड है, सॉरी राइट वाली जो है वो नॉकनी है इसमें, और जो लेफ्ट वाली है उसमें वॉ लेग्ड है, ओके। इस वजह से आ, आपका जो नॉकनीज का स्ट्रक्चर होना चाहिए वो सेंटर की तरह होना चाहिए, जैसे सेंटर में पोजीशनिंग बताई हुई है। एंड इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं कि नॉकनी ऐसे नहीं जाती जैसे हम रात को तकिया रखते हैं टांगों के बीच में, उससे भी जाती है, लेकिन अगर आपको ज़्यादा है तो आपको एक वीडियो मिल जाएगी मेरे channel में नॉकनी के ऊपर, आप उसको देख सकते हैं, आपकी मर्जी है वो देखनी है नहीं देखनी, लेकिन नॉकनीज के ऊपर आपको वीडियो मिल जाएगी। सेकेंड चीज़ हमारी जो है वो है स्पाइनल कॉर्ड की। देखिए वो बेंड करते हैं, मतलब कि कैंडिडेट को बेंडिंग पोजीशन में नीचे ज़मीन ज़मीन में हाथ लगाने को कहेंगे, जिसमें उन्हें स्पाइनल का स्पाइन का पता चलेगा कि स्पाइन कॉर्ड बिल्कुल सीधी है या कहीं से बेंड तो नहीं है। एंड uh, सेकंड थिंग कि फ्रैक्चर का भी जो है बॉडी का ऐसा ही देखते हैं कि बाजू वगैरह जो है वो सीधे हैं या कहीं बेंड तो नहीं है। ये आ गया आपका बोन्स के बारे में। ओके, अब इसके बाद हमारे पास आता है ईएनटी। देखिए ईएनटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जिसको मैं कह सकता हूँ वो है ईएनटी। ईएनटी में आपके पास आएगा आई, जो आँखों का टेस्ट है वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हिमाचल पुलिस की रिक्रूटमेंट में। आईज़ हो गया, ये फर्स्ट है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपको दूर खड़ा करके आपको पढ़ाएंगे कि इसमें क्या लिखा हुआ है, ये दूर से पढ़िए। एंड सेकंड जो है वो कलर ब्लाइंडनेस के ऊपर, उसके ऊपर आपको मैं आगे बताता हूँ। ये आपके पास आ गया। उसके बाद हमारे पास है क्या बोलते हैं कानों का। कानों में देखा जाएगा कि आपके कान में कोई वैक्स तो नहीं है। अगर वैक्स होगी, वैक्स क्लियर करके जाइएगा। अगर वैक्स हुई तो वो एक दो दिन का डिले देंगे फिर आपको, ठीक है। दवाई डालते हैं, वैक्स ईजिली निकल जाती है, उसका ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं रहती, लेकिन फिर भी क्लियर करके जाए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। कलर ब्लाइंडनेस देखिए पता क्या होता है, सबसे पहले जो आई का टेस्ट होगा उसमें सबसे पहले कलर ब्लाइंडनेस, जो मेन डॉक्टर होगा वो कलर ब्लाइंडनेस ही चेक करेगा, ठीक है। जो मेन डॉक्टर होगा वो कलर ब्लाइंडनेस चेक करेगा। एंड जो दूर से पढ़ाते हैं, जैसे ए लिखा हुआ है, वन लिखा हुआ है, टू लिखा हुआ है, जो भी लिखा हुआ है, वो भी मेन डॉक्टर ही चेक करेगा। उसके बाद आइज़ की जो मूवमेंट है, यानी आइज़ दोनों इकट्ठी काम करती है, यानी जैसे लेफ्ट साइड को हम मूव कर रहे हैं तो कुछ ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड को मूव कर रहे हैं तो वो उसी साइड देख रही है दोनों, ये कहीं बबल तो नहीं कर रही, ये जो है वो असिस्टेंट चेक करेंगे उसके बाद। तो आई का टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हमारे पास आता है टीथ का। देखिए टीथ में ऐसा है कि दांतों का ऐसा है कि दांत अगर आपके मान लीजिए दो तीन ख़राब भी हैं इन केस तो चलेगा, ठीक है। मैं इतना कह सकता हूँ कि ती दो तीन अगर आपके तीन मान लीजिए, तीन दांत अगर आपके ख़राब हैं मान लीजिए तो उसमें वो चलेगा, लेकिन इससे ज़्यादा है तब आपको कंसर्न करना पड़ेगा किसी डॉक्टर से कि हाँ मेरे दांतों का स्ट्रक्चर ठीक है या नहीं है। इसके बाद हमारे पास आएगा blood test. Blood test important है। ब्लड टेस्ट में कुछ ऐसा है कि ब्लड टेस्ट आपका लेंगे, उसमें शुगर लेवल चेक करेंगे या कुछ और डिजीज़ चेक करेंगे, बट मेरे को शुगर का ही बताया था उन्होंने कि शुगर चेक करते हैं एंड नॉर्मली कोई और डिजीज़ चेक करेंगे कोई है। एंड <clears throat> ये सब करने के बाद आपका, हाँ आपका यूरिन टेस्ट जो है वो उन्होंने नहीं लिया था, ऐसा उन्होंने कहा था यूरिन टेस्ट नहीं हुआ था, सिर्फ ब्लड टेस्ट हुआ था। एंड उसके बाद है हमारे पास, इसके बाद हमारे पास आ जाएगा ब्लड ग्रुप। देखिए ब्लड ग्रुप का ऐसा है कि ब्लड ग्रुप में आपको जो है वो अगर आपके पास लाइसेंस होगा ना, लाइसेंस का अगर आप ओरिजिनल किसी भी सर्टिफिकेट को दिखा दे कि हाँ मेरे blood group B negative, B positive, O या कुछ भी है, तो वो डायरेक्टली लिख देंगे। लेकिन अगर आपके पास ऐसा कुछ सर्टिफिकेट नहीं है तो आपका ब्लड टेस्ट भी होगा फिर। इसके बाद हमारे पास आई का मैंने बताया था आपको, ये जैसा स्ट्रक्चर जो है वो पढ़ाते हैं दूर से बिठा के। फिर आई साइड का लगता है पता कि ट्वेंटी बाई ट्वेंटी है, ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फाइव है कि क्या स्ट्रक्चर है आई का। एंड इसके बाद हमारे पास आ जाएगा ई सी जी।
ईसीजी भी किया जाता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम ईसीजी किया जाता है कि हार्ट का देखना होता है उन्होंने कि किस हिसाब से आपका वर्क कर रहा है, तो ईसीजी की रिपोर्ट भी ज़रूर आती है। एंड इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं, अगर आपका मान लीजिए कांगड़ा वाला का जैसा धर्मशाला जो जोन का जो हॉस्पिटल है वहाँ पे होता है, अगर आप मान लीजिए अगर आपके मेडिकल में कोई दिक्कत आती है तो आप अपना मेडिकल जो है वो टांडा मेडिकल कॉलेज या किसी और मेडिकल कॉलेज से भी करवा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारे पास आएगा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम होने के बाद हमारे पास इंपॉर्टेंट आएगा, देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट था हमारे पास चेक आई का टेस्ट और सेकंड है टेस्टिकल्स का। टेस्टिकल्स का टेस्ट होता है एंड ये जो कह सकते हैं कि डॉक्टर जो है वो एग्जामिन करता है एंड वो आपके टेस्टिकल्स को टच करके चेक करेगा कि उसमें कोई पस वगैरह तो नहीं है, because ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जिसको टेस्टिकल में दिक्कत होगी, रनिंग में प्रॉब्लम आएगी, उसको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होंगी, इसलिए ये टेस्ट जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसको अगर आप सेल्फ एग्जामिन करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जैसे यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि कैसे एक सेल्फ एग्जामिन करना है कि क्या सिचुएशन है, ओके। इसके बाद हमारे पास आता है इम्पॉर्टेंट। ये इम्पॉर्टेंट इतना नहीं है लेकिन आर्मी में इसको बड़ी ज़्यादा अहमियत दी जाती है, वो है आपका स्किन का टेस्ट, जिसे हम क्लैमी हैंड्स कहते हैं, ठीक है। इसे क्लैमी हैंड्स कहा जाता है कि हाथों में पसीना आना, मान लीजिए ट्रेनिंग के टाइम या बाद में कभी आप रस्सा जो देखा हो ना आपने, पोल के ऊपर रस्सा लगा होता है उसके ऊपर चढ़ रहे हैं तो हाथ फिसल सकते हैं, गिर सकता है आदमी, या राइफल नहीं पकड़ी जाती ज़्यादा देर तक, पकड़ नहीं बनती, इसलिए इसको क्लैमी हैंड्स को भी जो है वो मना किया जाता है। इवन कि कई इसमें ऐसा भी होता है जिनके जिनको ज़्यादा पसीना आता है, कुछ को तो इतना ज़्यादा आता है कि एग्ज़ाम भी नहीं दिया जाता। मान लीजिए उन्होंने टॉवल रखा हुआ है या नैपकिन कुछ भी रखा हुआ है, वो भीग जाता है पूरा। तो ऐसा होता है कि इसमें कुछ मैं पक्का श्योर नहीं कह सकता कि ऐसा होता है, बट ऐसा कुछ होता है कि करंट वगैरह भी इससे लगता है जिससे पोर्स जो है वो बंद हो जाते हैं स्किन की, मैंने सुना था, बट ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपको हल्का पसीना आता है तब भी आप किसी डॉक्टर से कंसर्न करो, क्योंकि क्लैमी हैंड्स को वो ज़रूर चेक करेंगे। वो पता कैसे चेक करेंगे, आ, अपनी दो तीन उंगलियां आपके हाथों के बीच में रखेंगे और आपको वो उंगलियों को निकालने की कोशिश करेंगे। अगर वो उंगली निकल गई मीन्स आपके हाथों में पसीना आता है, और अगर नहीं निकली तो वो नहीं आता होगा। ज़्यादा ज़ोर से नहीं, नॉर्मल उससे करेंगे। एंड ये रह गया था, ये बीच में आपको ई एन टी के साथ मैं बताना भूल गया था, जो कि है नोज़ प्रॉब्लम, ठीक है। नोज़ प्रॉब्लम एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इसमें ऐसा है कि देखिए आपको दिख रहा होगा इसमें कि एक साइड जो है बिल्कुल सीधी है, ठीक है, ये सेप्टम रीशेप्ड, ये सीधी है, ठीक है, नाक की हड्डी। एंड इसमें कह सकते हैं कि इसमें सब कार्टिलेज रिमूव्ड, यहाँ से कुछ कार्टिलेज रिमूव किया, मतलब ये कह सकता हूँ कि यहाँ बेंड है। देखिए नाक को आप खुद भी एग्जामिन कर सकते हैं कि मेरी नाक सीधी है या नहीं है, लग जाता है पता किसी की नाक देखने से ही, तो ये भी इसमें चेक किया जाता है, ठीक है। सो गाइज ये थे मेडिकल एग्जामिनेशन के ऊपर कि इस प्रकार का मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। एंड गाइज himachalpradeshpolice से रिलेटेड रिक्रूटमेंट जो कंडक्ट होने जा रही है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार की वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.